हेलो, इस वीडियो में हम ये सीखेंगे कि JavaScript के अंदर if statement का क्या यूज़ है, इसको हम यहाँ पे डिटेल में सीखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम if statement, इसकी डेफिनेशन क्या है, इसके बारे में जानेंगे। तो इसकी डेफिनेशन है, if statement तभी एग्जीक्यूट होती है जब कंडीशन ट्रू हो। यदि कंडीशन फॉल्स हो तो कुछ भी एग्जीक्यूट नहीं होता है। तो ये if statement की डेफिनेशन है। इसके बाद हम यहाँ पे if statement का सिंटैक्स जानेंगे। तो ये यहाँ पे if statement का सिंटैक्स है। यहाँ पे सबसे पहले लिखा हुआ है इफ़, इसके बाद यहाँ पे लगाई हुई है कंडीशन, इसके बाद करली ब्रैकेट ओपन की हुई है, इसके बाद यहाँ पे कोड टू बी एग्जीक्यूटेड, इसके बाद यहाँ पे करली ब्रैकेट क्लोज की हुई है। तो ये if statement का सिंटैक्स है। इसके बाद ये if statement का स्ट्रक्चर है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम यहाँ पे इफ़ लगाएंगे, इफ़ के बाद यहाँ पे कंडीशन लगाएंगे। अगर कंडीशन यहाँ पे सही हो जाती है तो यहाँ पे Statement प्रिंट हो जाएगी, और यहाँ पे Statement अगर फॉल्स हो जाती है तो यहाँ से ये आउट हो जाएगा। तो इसको हम आगे प्रोग्राम के जरिए समझते हैं। तो ये हमने यहाँ पे नोटपैड को ओपन किया हुआ है। तो ये जो JavaScript का प्रोग्राम है ये हमने html के अंदर लिखा हुआ है। यहाँ पे ये देखो, सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है हमने html, इसके बाद हेड, इसके बाद यहाँ पे टाइटल और टाइटल को बंद किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे हेडिंग हमने ली हुई है एच वन। इसके बाद यहाँ पे जो JavaScript का प्रोग्राम होता है यहाँ से स्टार्ट किया जाता है। ये देखो स्क्रिप्ट लिखा हुआ है और स्क्रिप्ट के अंदर हमने यहाँ पे JavaScript का कोड लिखा हुआ है। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने लिया हुआ है वेरिएबल एक्स और इसकी वैल्यू ली हुई है 200, और यहाँ पे लिया हुआ है वेरिएबल वाई और इसकी वैल्यू ली हुई है 300। इसके बाद यहाँ पे if statement use की हुई है और यहाँ पे राउंड ब्रैकेट में हमने लिखा हुआ है x is less than y। तो ये देखो यहाँ पे हमने यहाँ पे कंडीशन लगा दी कि x is less than y है। इसके बाद यहाँ पे करली ब्रैकेट को ओपन किया हुआ है। तो इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है डॉक्यूमेंट डॉट राइट कि हमें क्या यहाँ पे डिस्प्ले करे, x is smaller, तो ये डिस्प्ले करे। इसके बाद हम यहाँ पे सेमीकोलन लगाएंगे लास्ट में और यहाँ पे करली ब्रैकेट को बंद करेंगे। इसके बाद इसके बाद यहाँ पे ये स्क्रिप्ट इसको बंद करेंगे। तो ये हमने html के अंदर JavaScript के कोड को लिखा हुआ है। तो जब हम JavaScript के कोड को html के अंदर लिखते हैं तो इस फाइल को सेव करते हैं हम डॉट एच टी एम एल। ये देखो यहाँ से स्टार्ट किया हुआ है और ये कोड लिखा हुआ है और स्क्रिप्ट को बंद किया हुआ है। यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो JavaScript का कोड ही लिखेंगे तब हम फाइल को सेव करेंगे, फाइल नेम लिखेंगे और उसके बाद डॉट जे एस इस नाम से इसको सेव करेंगे। इसके बाद हम इस फाइल को सेव करेंगे। यहाँ पे फाइल पे जाएंगे, सेव एज पे जाएंगे। सेव एज पे जाने के बाद ये सेव एज डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। यहाँ पे हम इसको सेव करेंगे डेस्कटॉप पे। यहाँ पे डेस्कटॉप पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे फाइल नेम देंगे। तो फाइल नेम हमने यहाँ पे दिया ए एस डी, ये फाइल नेम दिया। इसके बाद एक्सटेंशन लगाएंगे डॉट एच टी एम एल, ये एक्सटेंशन लगाई। लगाने के बाद हम इसको सेव कर देंगे। सेव करने के बाद हम इसको मिनिमाइज़ करेंगे और यहाँ पे हम फाइल को ओपन करेंगे। ये देखो यहाँ पे ये बन के आ गई है ए एस डी। तो इस फाइल को हम यहाँ पे ओपन करेंगे तो ये देखो यहाँ पे प्रिंट होके आ गया एक्स इज स्मॉलर। तो ये देखो यहाँ पे हमने वेरिएबल एक्स की वैल्यू लिखी थी 200 और यहाँ पे वेरिएबल वाई की वैल्यू लिखी थी 300। तो यहाँ पे कंडीशन लगाई थी कि x is less than y, तो ये जो x की वैल्यू है इज़ लेस देन है y, तो यहाँ पे आ गया x is smaller. ये देखो हमने यहाँ पे डॉक्यूमेंट डॉट राइट में लिखा हुआ है एक्स इज स्मॉलर, तो यहाँ पे ये मैसेज हमें शो कर रहा है। सपोज करो हम यहाँ पे ये जो वैल्यू है 200 इसको ज़्यादा कर देते हैं, जैसे यहाँ पे 400, तो ये 400 वैल्यू हमने कर दी। अब ये जो कंडीशन है ये देखो यहाँ पे ये कंडीशन सही नहीं है, ये x की वैल्यू 400 है और y की 300 है, तो x is less than y, तो ये वैल्यू यहाँ पे फॉल्स हो जाएगी, तो यहाँ पे हमें कुछ भी आउटपुट नहीं मिलेगी। तो इसको करके देखते हैं, यहाँ पे इसको सेव करते हैं, यहाँ पे फाइल पे गए और यहाँ पे सेव पे क्लिक किया। सेव पे क्लिक करने के बाद जब हम इसको यहाँ पे रिफ़्रेश करेंगे तो यहाँ पे हमें कुछ भी शो नहीं करेगा। ये देखो यहाँ पे रिफ़्रेश किया, तो रिफ़्रेश करने के बाद ये देखो हमें यहाँ पे कुछ भी शो नहीं कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे ये जो कंडीशन है ये सही नहीं है। ये देखो x is less than y, तो x की वैल्यू यहाँ पे 400 है और y की 300 है, तो ये सही नहीं है, तो इसीलिए हमें यहाँ पे कुछ भी शो नहीं कर रहा है ये। अगर हम यहाँ पे वैल्यू फिर यहाँ पे चेंज कर देते हैं, जैसे यहाँ पे वैल्यू कर दी हमने 100, ये 100 की 100 करने के बाद ये देखो ये जो वैल्यू है ये सही हो जाएगी। अब ये देखो यहाँ पे इसको सेव किया, ये सेव पे क्लिक किया, इसके बाद इसको रिफ़्रेश किया, ये देखो रिफ़्रेश करने के बाद यहाँ पे ये एक्स इज स्मॉलर, तो ये एक्स जो है स्मॉलर है किससे, 300 से। तो इस वीडियो में हमने if statement के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल।